जय भीम। अब वो उससे वर्किंग ही नहीं हो रही थी, तो मुझे लगा कि फिर और प्रयास करके किस तरह से लाइव का ऑप्शन ढूंढ के इस पेज को ज्वाइन किया है दोबारा से। जय भीम, जय भारत, जय भीम आर्मी, जय Azad Samaj Party. परम पूजनीय बाबा साहब अंबेडकर को नमन, तथागत बुद्ध को नमन, सतगुरु रविदास जी महाराज को नमन, भगवान वाल्मीकि महाराज को नमन, गुरु नानक देव जी को नमन, संत घासीदास जी को नमन, संत कबीरदास जी को नमन, बहुजन समाज में जन्मे और अन्य महापुरुषों को नमन, मान्यवर साहब कांशीराम को क्रांतिकारी जय भीम। जैसा मैंने आपको कहा कि आज का जो मामला है बहुत गंभीर है, आप इसको ध्यान से सुने। बहुत भीम आर्मी के और Azad Samaj Party के सभी कार्यकर्ता पदाधिकारी इसको ध्यान से सुने। देखिए, दुनिया जो है यहाँ क्या कि हर 20 किलोमीटर पे 50 किलोमीटर पे पानी का टेस्ट बदल जाता है, हर 100 किलोमीटर पे कद काठी रंग बदल जाता है, भाषा बदल जाती है। 200 किलोमीटर पे 50 60 100 100 किलोमीटर के डिफरेंस में भाषा बदल जाती है। ये दुनिया है, इसमें सभी तरह के लोग हैं, अच्छे भी हैं, बुरे भी हैं, छोटे भी हैं, लंबे भी हैं, पतले भी हैं, कमज़ोर भी हैं। तो सब जगह की अपनी अलग अलग खासियतें भी हैं। बहुत ज़रूरी बात जो करनी थी वो ये है कि लोग यहाँ कोरोना से तो कम मरेंगे, भूखमरी से ज़्यादा मरेंगे। सबसे पहले तो एक और बार बहुत बहुत मुबारकबाद bhim army भारत एकता मिशन के प्रत्येक कार्यकर्ता को। देशभक्ति क्या होती है, देश सेवा क्या होती है, समाज सेवा क्या होती है, इंसानियत क्या होती है, Azad Samaj Party के सभी कार्यकर्ताओं को ये दिखाने के लिए आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद, मंगल कामनाएं। बस अपना भी ख्याल रखिए और कार्य को लगातार करते रहिए। आज सड़क पर गरीबों को कोई मदद कर रहा है तो वो आप लोग हैं। और गजब की बात देखिए कि ये पैसे वाले लोग नहीं हैं, ये गरीब लोग हैं। बस नीयत की बात है। ऐसे तो 131 एस सी एस टी के एम पी भी हैं, लेकिन एस सी एस टी के लिए कौन काम करता है, ये इसके लिए नीयत की बात है। मैं अगर बात करूं विश्व की, तो चाहे यूएसए हो, बहुत गौर से सुनना जो मैं कह रहा हूं, सभी से कह रहा हूं, बहुत गौर से सुनना और लाइव के बाद भी सुनना इसे आराम से, ये काम आएगी।
और समर्थक तो सुने, विरोधी भी सुने, भक्त भी सुने, उनको भी सुनना चाहिए। यूएसए हो, यूके हो, इटली हो, फ्रांस हो, इस महामारी से बचाव के लिए, अपने देश को सुरक्षित रखने के लिए सब देशों ने पंद्रह कुल संपत्ति का पंद्रह प्रतिशत लगभग जो है वो बांट दिया लोगों में, कि जिससे कि देश में भुखमरी ना आए, गरीबी ना आए। भारत ने भी दिया है, पता है कितना? पॉइंट नौ परसेंट। पूरी दुनिया में जो बड़े बड़े देश हैं उन्होंने दिया है पंद्रह परसेंट अपने देश को बचाने के लिए, गरीबों को भुखमरी से बचाने के लिए, बीमारी से बचाने के लिए। हमारी सरकार ने भी दिया है। मैंने बताया ना कितना, पॉइंट नौ परसेंट। और जबकि दुनिया की दूसरी बड़ी पॉपुलेशन है हम लोग, यहाँ तीन हजार करोड़ रुपए की मूर्ति बन सकती है, समझ रहे हैं। वहां की सरकारों ने ये पैसा इसलिए रिलीज किया है कि जो जरूरी लोग हैं, बिजनेसमैन हैं, जैसे जिनके पेट्रोल पंप हैं या और कोई छोटा व्यापार है, एजेंसियां हैं, कुछ लोगों की कोल्ड ड्रिंक की एजेंसियां यहाँ काम है, कुछ लोगों की गैस की एजेंसियां यहाँ काम है, और छोटे छोटे थोक बाजार की जो छोटे छोटे जो थोक के सामान जो बिकते हैं उनकी एजेंसियां हैं यहाँ पर देश के अंदर। उन सब लोगों के जो के यहाँ जो लेबर काम करती है वो कहाँ से देंगे? इसलिए वहाँ की सरकारों ने दिया कि अस्सी परसेंट पैसे हम देंगे, हम पे करेंगे, आप लोग घर रहिए। और हमारे प्रधानमंत्री का आप लोग घर रहिए, राशन के लिए आप भूखे मरिए, आपको नहीं मिलेगा। बड़े बड़े वादे कर दिए, जितने तमाम योजनाओं पे वादे किए हैं, एक की जमीनी हकीकत आपको नहीं नजर आएगी। मैं जो बात रखूं गंभीरता से आप ध्यान दीजिए। पूरी दुनिया जो है हेल्थ पे, अपने देश के हेल्थ पे कम से कम जीडीपी का दस परसेंट खर्च करती है पूरी दुनिया, कोई सा देश हो, यूके हो, यूएसए हो, इटली हो, फ्रांस हो, कनाडा हो। हमारे जो प्रधानमंत्री हैं, ओजस्वी क्रांतिकारी प्रधानमंत्री, जो किसी भी समय लाइव आके बोल जाते हैं कुछ भी बिना भविष्य सोचे। जब 2014 में भाजपा की सरकार आई तो 1.9 परसेंट जीडीपी का जो है हेल्थ पे खर्च होता था, आज इन्होंने घटा के 1.6 परसेंट कर दिया है। पता है क्यों? क्योंकि ये चाहते हैं हेल्थ प्राइवेट सेक्टर में चली जाए, और 80 परसेंट हेल्थ इनकी सरकार में प्राइवेट सेक्टर में चली गई। 90 परसेंट बेड, आईसीयू बेड जो हैं वो प्राइवेट सेक्टर में है। इन्होंने सारे डिपार्टमेंट निजीकरण किया, उनका प्राइवेटाइजेशन किया, इसलिए जिससे देश खोखला हो जाए। आज कितनी प्राइवेट कंपनियां काम कर रही हैं भाई, कितनी प्राइवेट एयरलाइंस काम कर रही हैं, कितनी प्राइवेट रेल काम कर रही हैं, कितने प्राइवेट डिपार्टमेंट के लोग आपने सर्विस पे जबरदस्ती भेज दिए। सरकारियों को तो जाना पड़ेगा। सफाई कर्मचारी मर रहे हैं फिर भी जा रहे हैं, मास्क नहीं है, सैनिटाइजर नहीं है, ग्लव्स नहीं है, ड्रेस नहीं है, फिर भी जा रहे हैं, मर रहे हैं, देश सेवा कर रहे हैं, पेट पालना है। नेपाल हमसे आर्थिक रूप से बहुत कमजोर देश है, बहुत छोटा देश है, वो भी 1.9% खर्च करता है अपने देश की, अपने जीडीपी का, अपने देश की हेल्थ पे। जबकि डब्ल्यू एच ओ ने गाइडलाइन दी है कि कम से कम 6% तो किसी भी देश को सर्वाइव करने के लिए जीडीपी का खर्च करना चाहिए हेल्थ पे, लेकिन आप नहीं मानेंगे। आप यहाँ ट्रंप को बुला के 55 करोड़ रुपए पर मिनट के हिसाब से उसके ऊपर खर्च करेंगे। आप यहाँ 200 करोड़ रुपए, 500 करोड़ रुपए सरकार बनाने के लिए मध्य प्रदेश में खर्च करेंगे, लेकिन गरीब लोगों के लिए नहीं करेंगे, हेल्थ पे नहीं करेंगे, क्योंकि आपके एजेंडे में गरीब है ही नहीं ना। मरे लाखों लोग अच्छा इलाज ना मिलने के कारण हमेशा मरते तो हैं। अगर आप किसी देश को बचाना चाहते हैं, ये डब्ल्यू एच ओ गाइडलाइन है, मैं आपको बता रहा हूं कि कम से कम जीडीपी का 6% तो खर्च होना चाहिए हेल्थ पे, लेकिन नहीं करेंगे। अब मैं एक बहुत जरूरी जानकारी देता हूं भक्तों के लिए और आप सब लोगों को भी दे दूं। पहले तो सरकार किसी की मानती नहीं है, मैं तरीके भी बता देता किस तरह से बच सकते थे हम लोग, लेकिन सरकार को नहीं जानना है ना। 22 जनवरी को डब्ल्यू एच ओ ने गाइडलाइन जारी की, एडवाइजरी जारी, जारी की भारत के लिए। 27 जनवरी को दो दो डेट में रिकॉर्ड में है, चेक करा लीजिए, सरकार के लोग भी चेक करा लें, हमें गलत साबित कर दें या सच्चाई, सच्चाई जो है वो बता दें। उन्होंने कहा भाई कोरोना महामारी की तरह फैल रहा है, आपको चाहिएगा मास्क, सैनिटाइजर, आपको चाहिएगा ग्लव्स, किट, डॉक्टर्स के लिए ड्रेस, आईसीयू वाले बेड, वेंटिलेटर, ये आपको चाहिए, आप इनकी व्यवस्था कर लें। मैं कह रहा हूं 22 जनवरी और 27 जनवरी दो दो, दो दो बार एडवाइजरी जारी की पॉपुलेशन के हिसाब से। ये फरवरी में ट्रंप जी को बुला रहे थे, मार्च में सरकार बना रहे थे, जनवरी में दिल्ली के चुनाव में व्यस्त थे। इनको नहीं सूझी, इन्होंने ध्यान नहीं दिया, क्योंकि इनके एजेंडे में सिर्फ चुनाव और सत्ता में बने रहना किसी भी तरह, चाहे दंगा करा के या कुछ भी करा के सत्ता में बने रहना।
लेकिन गजब की बात ये सुनिए, 18 मार्च तक सरकार डब्ल्यू एच ओ की एडवाइजरी पे काम ना करके, जिस सरकार ने लॉकडाउन कर दिया कि हमें बहुत चिंता है अपने लोगों की, वो सरकार 18 मार्च तक एक्सपोर्ट कर रही थी इन सब चीज़ों का, मास्क का, ग्लव्स का, सैनिटाइजर्स का, मेडिकल किट का, आईसीयू बेड का और वेंटिलेटर का क्या कर रही थी, एक्सपोर्ट कर रही थी दूसरे देशों को। जबकि पूरी दुनिया में एडवाइजरी जारी हुई थी कि आपको कोरोना से अपने लोगों को बचाना है तो इन चीज़ों पे काम करें। लेकिन हमारी सरकार क्या कर रही थी, बेच रही थी, एक्सपोर्ट कर रही थी इन सब चीज़ों का। मैं एक और जानकारी देता हूं आप लोग, हम चाइना की बात कर रहे हैं। 1989 में चाइना और इंडिया की इकोनॉमी की इकोनॉमी जो है बराबर थी लगभग, और आज चाइना की जो इकोनॉमी है वो है थर्टीन ट्रिलियन, तेरह ट्रिलियन इकोनॉमी है ची-, चीन की, और हमारी है ढाई ट्रिलियन, पाँच ट्रिलियन कर देंगे। जिस दिन ये कोरोना से फ्री होंगे ना, और गिर जाएगी दो परसेंट, देख लेना आप। भुखमरी की कगार पे खड़ा है देश। बस ये सरकार चाहती है, जैसे वो है ना, अंधेरी नगरी चौपट राजा, टके शेर भाजी टके शेर खा जा। देश में चाहे कित-, कुछ भी बर्बाद हो जाए, किसी के भी गले में फंदा आप डालें, लेकिन सरकार की बुराई नहीं करे मीडिया के लोग। बस अपना सारा ध्यान मीडिया के लोगों पर लगा के रखना, मीडिया को समझाना कि किसी भी तरह सरकार की बुराई ना करें आप। बस जनता गुमराह करते हैं ना रामायण में, महाभारत में, तो आप इससे पेट भर जाएगा क्या गरीबों का रामायण से? आप लोगों के घर पे तो सामग्रियां, आप तो खाने की सामग्री, आप तो घर बैठे हुए हैं। गरीब लोग जिनके सर पे छत नहीं है वो कहाँ जाएंगे? आनंद विहार में देखा नहीं कल लाखों लोग थे, किया आपने कुछ? गरीब आदमी दूध लेने जा रहा है, दवाई लेने जा रहा है, तो लाठी मार रहे हैं आपके लोग, पुलिस के लोग। और आप, आप पुलिस के लिए कहाँ सगे हो? डॉक्टर्स के लिए आपने कहा कि हम उनका सम्मान करते हैं, उनको हम बीमा देंगे पचास लाख का। पुलिस वाले भी तो अपना काम करें, उनको दिया, उनके लिए रखी बात? पुलिस वाले मरेंगे उनका परिवार कैसे चलेगा? सफाई कर्मचारी मरेंगे उनके लिए बीमा रखा, उनका परिवार कैसे चलेगा भाई? वो इंसान नहीं है। मैं आज भी पूरी गारंटी से कह रहा हूं, कोरोना से दस परसेंट लोग मरेंगे, कोरोना से दस परसेंट लोग मरेंगे जो बीमार होंगे। नब्बे परसेंट लोग आईसीयू में जब बेड नहीं मिलेंगे, जब वेंटिलेटर नहीं मिलेंगे, मिलेंगे इसलिए मरेंगे।
इनको फर्क नहीं है। चालीस हजार के करीब वेंटिलेटर है हमारे पास और चालीस हजार के लगभग इन्होंने ऑर्डर किए हैं बस। और जनसंख्या देखिए, बहुत कीमती बात बता रहा हूं, गौर से सुनना। इस सरकार ने बेड़ा गर्क कर दिया है देश का। हम इसे शुरू में ही रोक सकते थे, पता कैसे? जब एडवाइजरी जारी हुई तो जो भी बाहर से आता हम उसका टेस्ट कराते, लेकिन हम पे तो टोटली डेढ़ लाख किट थी टेस्ट करने के लिए, हम कहाँ से करा लेते टेस्ट? नई टेक्निक बनाई गई, America hand to hand result दे रहा है टेस्ट का, एक ब्लड की बूंद लेता है और यहाँ आता है चौबीस से अड़तालीस घंटे में। जिसके टेस्ट आप करेंगे उसको कहाँ रखेंगे? अब मैं जो जरूरी बात बता रहा था, बाहर से जो लोग आए, ये लोग, इन लोगों ने टेस्ट नहीं किया उनका एयरपोर्ट पे, इन्होंने क्या किया, स्क्रीनिंग की, सिर्फ टेम्परेचर चेक किया कि टेम्परेचर देखिए कितना है। वो पैरासीटा, आप देखो लोग भी तो तेज है ना, लोग पैरासीटामोल की गोली खा लेते, टेम्परेचर आता नहीं, फिर वो घर जाते और वहाँ वो जाके और दिक्कत में आते हैं, तो फिर पता लगता है कि कोई संक्रमित है और उससे और लोगों को फैलता। ये चाहते तो एयरपोर्ट पे उनको रोक सकते थे, उनके टेस्ट करा सकते, जो पॉजिटिव थे उनको रोक के हॉस्पिटल भेजते, जो निगेटिव थे उनको घर भेजते, लेकिन नहीं, इन्होंने सिर्फ स्क्रीनिंग की, वो भी कब, जब इनकी सरकार बन गई मध्य प्रदेश वाली। किसी भी तरह सरकार शाम दाम दंड भेद छल कपट लगा के सरकार बनानी है, विधायक खरीदें बेचें कुछ भी करें, जनता का बेवकूफ बनाएं, धर्म की बात करें। अब अभी भी टेस्ट कहाँ हो रहे हैं? एक या दो लाख लोगों पे दो लोगों के टेस्ट हो रहे हैं। दूर से छोटे छोटे देश हैं, उन्होंने जिनकी पाँच पाँच करोड़ की आबादी, उन्होंने दो दो चार चार लाख टेस्ट करा दिए। और हमारे यहाँ कितने हुए? अब आपको पता है डब्ल्यू एच ओ में जो आप देख रहे हैं कि अब इंडिया में कितने केसेज हैं, इंडिया में टेस्ट ही कितने हुए हैं भाई? जब इंडिया में टेस्ट होंगे तभी तो पता लगेगा ना कि कितने केस हैं। टेस्ट करा कहाँ रहे हैं? जिसको जिसको बुखार आ जाता है उसको लेके जाते हैं, जिसको टेम्परेचर आ जाता है, जिसकी हालत ज़्यादा खराब है उसको लेके जाते हैं। ये तो केस वो है ना, ये रिकॉर्ड ही नहीं दे रहे हैं डब्ल्यू एच ओ में। हमें क्या पता लग रहा है कितने लोग केस आ चुके हैं और कितनी केस और आएंगे, क्योंकि आप तो टेस्ट नहीं करा रहे ना, आप पे तो रिकॉर्ड ही नहीं है। वो जो लोग वहां रुक जाते तो उससे संक्रमण भी वहीं रुक जाता, ये संक्रमण बाहर नहीं आता। लेकिन क्योंकि आपसे देश चलाना आता ही नहीं है, आपको देश चलाना ही नहीं है, आपको तो पूंजीपतियों की रखवाली करनी है, अडानी अंबानी की रखवाली करनी है, सारे ठेके उनको देने हैं, तो आपको तो उनका भला करना है ना, गरीबों का भला कौन करेगा?
जानबूझकर इस बीमारी को, जानबूझकर इस बीमारी को पैर पसारने का मौका जो है इस देश में दिया गया, लेकिन नब्बे परसेंट गरीबों पे दस परसेंट पूंजीपति राज नहीं करेंगे। जैसे इस देश पे नब्बे परसेंट गरीबों पे, देशवासियों पे दस परसेंट अंग्रेज राज कर रहे थे, ऐसे ही आज ये लोग राज कर रहे हैं। आपको समझना पड़ेगा, अपने देश को हम हारने नहीं देंगे, इस देश को बचाने के लिए हम सब लोग इकट्ठा होना पड़ेगा। और मैं निवेदन करता हूं कि देश के नब्बे परसेंट गरीब एक हो जाएं। और bhim army के और Azad Samaj Party कार्यकर्ताओं को तो क्या कहने, अपनी जान की परवाह किए बगैर वो लोग लगे हुए हैं। और मैं जानता हूं सब गरीब हैं और गरीब ही गरीब की दिक्कत को समझता है। पैसे वाला कैसे समझेगा? पैसे वाले को तो फिक्र ही नहीं, पैसे वाला तो घर में है ना। जिनको फिक्र है वो सड़क में है। अभी एक और जरूरी बात जो बोलनी पड़ेगी, यही प्राइम मिनिस्टर है ना, वो यही गृह मंत्री है ना जो कह रहा था कि पाकिस्तान के दलितों का क्या होगा, बांग्लादेश के दलितों का क्या होगा, अल्पसंख्यकों का क्या होगा। हैसियत नहीं तुम्हारी इस देश में रहने वाले लोगों को रोजगार देने की, रोटी देने की हैसियत नहीं है भाई। और तुम बात करते हो पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश वालों की। तुम्हारी पोल तो एक दिन खुलनी थी ना, तुम्हारी पोल ही तो खुली है ये जो तुम कर रहे थे और बता रहे थे। देश में इमरजेंसी लग जाए तुम संभाल लोगे देश को? तुमसे तो चंद लोग रोजगार खत्म हुआ वो नहीं संभल रहे हैं। तो ये छलावा था कि हमें बांग्लादेश से लोग लाने हैं, वहाँ बहुत शोषण हो रहा है, पाकिस्तान से लाने, अफगानिस्तान से लाने, कहीं किससे कुछ नहीं लाना, बस इस देश में हिंदू मुसलमान का माहौल बना के सत्ता में बने रहना, धर्म के नाम पे लड़ाई लड़ते रहना। मैं अपने साथियों से निवेदन करूंगा कि आप किसी को कुछ मत कहें। सबको पता है कि आज मंदिर मस्जिद की जरूरत नहीं रही, आज अगर जरूरत है तो अस्पताल की। अगर आप किसी ईश्वर को मानते हैं, क्योंकि धार्मिक स्वतंत्रता इंडिया में है, आर्टिकल 25 और 26 हैं, अगर आप ईश्वर को, किसी भी धर्म के ईश्वर को मानते हैं तो आप अपने घर में रह के मान सकते हैं। लेकिन मेरी रिक्वेस्ट है आप बाहर ना जाएं। और आपसे निवेदन है bhim army और Azad Samaj Party कार्यकर्ताओं से, अपनी सुरक्षा का ध्यान रखते हुए आएं और ये देश विरोधी भाजपा सरकार है, इसको आईना दिखाते हुए गरीबों की मदद करें। कोई भी भूखा नहीं रहना चाहिए। Azad Samaj Party के सभी कार्यकर्ताओं से मैं अपील कर रहा हूँ, bhim army के सभी कार्यकर्ताओं से अपील कर रहा हूँ, कोई भी गरीब भूखा नहीं रहना चाहिए आपके होते हुए।
मुझे नहीं पता कि सरकार कुछ करेगी नहीं करेगी, लेकिन मुझे भरोसा है कि जब तक Azad Samaj Party के और भीम आर्मी के लोग हैं वो अपने देश को कमज़ोर नहीं पड़ने देंगे और किसी को भूख से नहीं मरने देंगे। हम मिलके सरकार ना होते भी अपने लोगों को, अपने भाइयों को, गरीबों को, मजलूमों को बचाएंगे, उनका जीवन बचाएंगे, उनको खाना प्रोवाइड कराएंगे। क्योंकि ये चंद अमीर लोग लाए हैं बीमारी, गरीब नहीं लाए। और सज़ा कौन भुगत रहा है? गरीब। क्योंकि विदेशों में अमीर नहीं, गरीब नहीं गया था भाई, अमीर ही लोग थे, लेकिन उनकी भी जान की परवाह में। लेकिन आपकी सजा गरीब भुगत रहे हैं, आप तो घर में आ गए ना भाई बीमारी लेके। एयरपोर्ट पे हॉस्पिटल बन सकता था ना, एयरपोर्ट को सीज करके वहीं रोका जा सकता ना, वहीं पर बेड की व्यवस्था हो सकती ना, बहुत जगह है वहाँ और, और भी बहुत सारी जगह है, लेकिन आपको करना नहीं था ना भाई। आप तो झूठ बोलते हैं कि आपने C A, N P R, N R C में देश को फंसा के रखा, जबकि आपको पता था, एडवाइजरी आ गई थी डब्ल्यू एच ओ की, भाई आपको अपने देश में इन सब चीज़ों की पे काम करना है, इनको आगे बढ़ाना है, वेंटिलेटर ज़्यादा तैयार करने हैं, आईसीयू बेड जो है ज़्यादा तैयार करने हैं, मास्क ज़्यादा तैयार करने हैं, आपको सैनिटाइजर तैयार करने हैं, ग्लव्स तैयार करने हैं, मेडिकल किट तैयार करनी है, लेकिन आप इस पर नहीं काम कर रहे थे ना। आप तो प्रोटेस्टर को लाठी मारने में काम कर रहे थे ना भाई, जेल भेजने में काम कर रहे थे ना। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, यहाँ धर्म की कोई लड़ाई नहीं, यहाँ अधिकारों की लड़ाई है, भूख की लड़ाई है, रोजगार की लड़ाई है, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई है। और इस लड़ाई में आप सब लोगों को एकजुट होना पड़ेगा, पूरे देश को एकजुट होना पड़ेगा इन 10% पूंजीपतियों के साथ के खिलाफ। 90% गरीब लोग हैं इस देश में। 80 करोड़ का तो सरकार ने आंकड़ा दिया है कि 80 करोड़ गरीब लोग हैं जिनके, जिनके का रिकॉर्ड है सरकार के पास। अब प्रधानमंत्री जी ने हीरो बनने के चक्कर में कर तो दिया लॉकडाउन, ऐसा इन्होंने नोटबंदी के समय किया था, किसी अमीर को नुकसान नहीं हुआ ना, गरीब को नुकसान हुआ था। और आप जानते हैं भाई गरीब कौन है। तो ऐसे हीरो बनने के चक्कर में कर दिया लॉकडाउन, लोग भूख से मर रहे हैं, वो चैन से पड़े, मन की बात कर लेते हैं आके बस। वो तो बनारस में नहीं बचा पा रहे, वहां लोग घास खा रहे हैं। आज जैसा आपने मुझे पहले कभी नहीं निराश किया, bhim army Azad Samaj Party कार्यकर्ता सभी प्रदेशों में है। मेरा आपसे निवेदन है, आप हिम्मत ना हारने दें, बिल्कुल ना हारने दें देश को हिम्मत, देश को कमजोर ना होने दें। और आप भी खाएं और गरीबों का भी ख्याल रखें, भोजन खाएं, भोजन करें, स्वस्थ रहें। देश के, इंडिया के देश की के लोगों की इम्यूनिटी पावर बहुत ताकतवर है। ये कोरोना को नहीं, ये कोरोना से बड़े-बड़े वायरस हैं, उनको भी हरा सकते हैं।
लेकिन फिर दोबारा से सैल्यूट करता हूँ Azad Samaj Party और भीम आर्मी के सभी कार्यकर्ताओं को, पदाधिकारियों को। निवेदन भी करता हूँ, जो लोग खुद सड़क पे नहीं आ सकते हैं, जो खुद सड़क पे नहीं जा सकते हैं, वो कम से कम आर्थिक मदद करके खाने पीने के सामान की व्यवस्था करा दे, जिससे ये नौजवान हर गरीब तक खाना पहुंचा दे। तो फिर आपसे बात होगी। इनको मेडिकल हॉस्पिटल बनाने थे, वो नहीं बनाए, डिटेंशन सेंटर ज़रूर बनाने। अब इनको पता लगेगा कि इन्होंने जो किया उसकी सज़ा भी इन्हें भुगतनी पड़ेगी। जय भीम, जय भारत, जय संविधान। सभी संतों, महापुरुषों, गुरुओं को नमन। आप सब लोगों को मुबारकबाद। संघर्ष करते रहिए, आपके रहते कोई भूखा न मरे। नौजवानों को फिर से नीला सलाम। जय भीम, जय भीम आर्मी, जय Azad Samaj Party.